नमस्कार, राजनीतिक खबरों के सबसे दिलचस्प ठिकाने में मैं रूपेश मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं। सचिन पायलट बनाम अशोक गहलोत की जंग में अब एक नया किरदार आने वाला है। माना जा रहा है कि इस किरदार के आने से राजस्थान के हाई वोल्टेज पॉलिटिकल ड्रामे में अब एक नया ट्विस्ट आएगा। लेकिन दूसरी ओर सियासत के जानकार इस बात का भी दावा कर रहे हैं कि ये नया किरदार पायलट के बागी कुनबे के लिए संजीवनी साबित होगा, क्योंकि राजस्थान के महासंग्राम में अब एक एक विधायकों की मारामारी शुरू हो गई है, क्योंकि पूरा खेल अब नंबरों का है। क्या है पूरी रिपोर्ट, उसे विस्तार से समझने के लिए देखिए हमारी खास रिपोर्ट। राजस्थान के सियासी रण का महामुकाबला अब दिलचस्प हो चला है, क्योंकि अब सियासी गेम नंबर गेम में तब्दील हो चुका है। जिसके पास नंबर ज्यादा होगा, किंग भी वही होगा, किंग मेकर भी वही होगा। जी हां, राजस्थान का सियासी गणित अब नंबरों के फेर में उलझ चुका है। जहां एक और गहलोत पर्याप्त नंबर का दावा कर रहे हैं, तो वहीं पायलट गहलोत का नंबर गेम बिगाड़ने के लिए हर दांव चल रहे हैं। लेकिन इसी बीच एक ऐसे किरदार की एंट्री होती नजर आ रही है जो सचमुच हैरान कर देने वाली है। इस पूरे मामले को विस्तार से समझने के लिए आपको सीधे चलना होगा पायलट कैंप के शागिर्द विश्वेन्द्र सिंह के ट्विटर हैंडल पर। दरअसल मंत्री विश्वेन्द्र सिंह के एक ट्वीट ने सियासी तहलका मचा दिया। विश्वेन्द्र सिंह ने सियासत के मझे हुए खिलाड़ी मास्टर भंवरलाल की एक तस्वीर साझा की, जिसमें उन्होंने मास्टर भंवरलाल को याद करते हुए उनके जल्द स्वास्थ्य लाभ होने की कामना की। विश्वेन्द्र सिंह के इस ट्वीट के बाद से राजस्थान की सियासत में एक नया ट्विस्ट आ गया। आपको बता दें कि मौजूदा वक्त में मास्टर भंवरलाल की तबीयत नासाज चल रही है, लिहाजा उनका दिल्ली में इलाज जारी है। लेकिन आपको जानना यह बेहद जरूरी है कि मास्टर भंवरलाल पायलट कैंप से पाकीजा ताल्लुकात रखते हैं और कई मर्तबा तो उन्होंने सार्वजनिक मंच पर भी मुख्यमंत्री गहलोत पर सीधा हमला भी बोला है। लिहाजा राजनीतिक पंडित अनुमान लगा रहे हैं कि अब मास्टर भंवरलाल का किरदार राजस्थान की सियासत में एक दिलचस्प मोड़ लाएगा।
क्योंकि जब सियासी संग्राम में एक एक विधायकों की मारामारी चल रही हो, ऐसे वक्त में अगर Master Bhanwarlal Meghwal पायलट कैंप को समर्थन दे देते हैं तो पायलट के बागी कुनबे के लिए यह किसी संजीवनी से कम नहीं होगा, क्योंकि गहलोत सरकार के नंबर गेम को बिगाड़ने के लिए पायलट की एक एक विधायक पर पैनी निगाहें हैं, तो वहीं दूसरी ओर गहलोत भी हर एक विधायक पर पारखी निगाहें बनाए हुए हैं। खैर, खबर के सुर्खियों में आने के बाद हमने मास्टर भंवरलाल के करीबियों से उनका हाल जाना तो मालूम पड़ा कि अब वो पहले से बेहद स्वस्थ हैं। हमारी भी ईश्वर से यही कामना है कि मास्टर जी जल्द स्वस्थ हों और पायलट गहलोत के सियासी महासंग्राम के साक्षी बने। लेकिन यक्ष प्रश्न यही बरकरार है कि मास्टर साहब जाएंगे किसके साथ, पायलट या फिर Gehlot. Bureau report, the fact India.
सियासत कुछ इस हुनरमंदी से सच्चाई छिपाती है जैसे सिसकियों का गम शहनाई छिपाती है। जी हाँ, सच क्या है, झूठ क्या है, पता लगा पाना सियासत में बेहद कठिन है। खैर, देखना होगा कि आगे दौरे सियासत अब कैसे चलती है। नमस्कार।